हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे हम फॉर्मेशन ऑफ आयनिक कंपाउंड को बता सकते हैं, जिसमें बहुत सारे एग्जाम्पल पॉसिबल हैं। आज की वीडियो में हम एक एग्जाम्पल को डिस्कस करेंगे और वो है calcium oxide. Calcium oxide की फॉर्मेशन पूछी जाती है बहुत बार क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ के लिए, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि give a formation of ionic compound. Ionic compound के बारे में पहले थोड़ा इंट्रोडक्शन देना होता है, ठीक है। उसके बाद आपको कोई एग्जाम्पल दिया जाता है कि भाई इस कंपाउंड की फॉर्मेशन दिखाइए आप, ठीक है। तो कैसे हम आयनिक कंपाउंड की फॉर्मेशन दिखा सकते हैं सिंपल तरीके से, वो हम आज की वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। और अगर आपको थोड़ा भी डाउट होता है कि भाई आयनिक कंपाउंड, कोवेलेंट कंपाउंड क्या होते हैं, क्या इनका मीनिंग है, क्या डिफरेंस हो सकते हैं, तो उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वीडियो का लिंक मिलेगा। आप उस वीडियो के माध्यम से बहुत आसानी से समझ सकते हैं कि क्या होते हैं आयनिक और कोवेलेंट कंपाउंड, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो का topic formation of calcium oxide. देखिए, सबसे पहले हमें calcium oxide का जो एटॉमिक नंबर है और ऑक्सीजन का जो एटॉमिक नंबर है वो मालूम होना चाहिए। Calcium oxide का एटॉमिक नंबर होता है ट्वेंटी, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर होता है कितना, एट। इन चीज़ों का हम इस्तेमाल करेंगे। और अगर आपको किसी एलिमेंट का जो एटॉमिक नंबर होता है उसके आधार पर, उसके बेस पर वैलेंसी फाइंड करनी नहीं आती है या थोड़ा भी उसमें डाउट है, तो उसके लिए भी आपको कि कैसे हम वैलेंसी को फाइंड कर सकते हैं किसी भी एलिमेंट की, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वीडियो का लिंक मिलेगा, आप उसके जरिए बहुत आसानी से समझ सकते हैं how to find valency of an element. चलिए अब हम आगे चलते हैं। सबसे पहले हम कैल्शियम लिखेंगे, जो भी उसका सिंबल होता है सी ए, ये चीज़ भी मालूम होनी चाहिए। उसके बाद हमें पता चला कि भाई ट्वेंटी इसका एटॉमिक नंबर होता है, तो कॉन्फ़िगरेशन कितनी होती है, टू एट एट टू। लिख लेते हैं यहाँ पर two eight eight two. Valence electron कितने हैं इसमें, टू। तो कैल्शियम एक वो एलिमेंट है जिसके पास दो इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा हैं, तो ये अगर किसी एलिमेंट को दो इलेक्ट्रॉन की नीड है तो ये दे सकता है आसानी से। इस चीज को हम डॉट से रिप्रेजेंट करेंगे। प्लस दूसरी चीज क्या है हमारे पास, ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, एट। कॉन्फ़िगरेशन कितनी बनेगी, two comma six. Six valence electron है, लेकिन ऑक्सीजन एक ऐसा एलिमेंट है जो कैल्शियम से कह रहा है कि भाई मेरे पास दो इलेक्ट्रॉन की कमी है, तुम्हारे पास दो इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है, तो आप कृपया करके मुझे दे दो, सिंपल सी भाषा में। तो ऑक्सीजन की डिमांड है, दो इलेक्ट्रॉन की जरूरत है इसको। बाकी सिक्स क्या है इसके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन, उसको हम इस तरीके से दिखा देंगे।
अब ये दोनों इलेक्ट्रॉन कहां जा रहे हैं? ऑक्सीजन के पास जा रहे हैं। क्यों जा रहे हैं? इसके पास एक्स्ट्रा है, इसके पास इसकी जरूरत है, इसीलिए बॉन्डिंग जो होती है ना, किसी भी एक की जो दूसरे से बॉन्डिंग होती है वो बहुत ही टेक्निकल तरीके से होती है, ठीक है, लॉजिक होते हैं उसके पीछे। calcium oxide की बात चल रही है, ठीक है। आगे फिर अब कैल्शियम ने दो इलेक्ट्रॉन दिए हैं, ऑक्सीजन ने दो इलेक्ट्रॉन लिए हैं, याद रखिएगा। और कैल्शियम वो एलिमेंट है जिसको हम क्या बोलते हैं? मेटल। और मेटल्स क्या होते हैं? इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं नेचर में। इस चीज़ को आप यहां से भी समझ पा रहे हैं। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन ने दो इलेक्ट्रॉन लिए हैं, भाई सिक्स इलेक्ट्रॉन तो इसके पास थे, लेकिन दो इलेक्ट्रॉन इसने लिए हैं, इसका मतलब माइनस का टू। अगर आप कॉन्फ़िगरेशन दिखाना चाहें यहां पर टू एट एट और यहां पर कितना टू और एट, तो स्टेबिलिटी आ गई है ना। अब ये क्या थे? अनस्टेबल थे, ये स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है। तो यहां पर आप इस तरीके से दिखाएंगे जब आपसे पूछा जाएगा कि calcium oxide की फॉर्मेशन बतानी है, फॉर्मेशन ऑफ ionic compound, जिसमें हमने एक एग्जांपल आज की वीडियो में क्लियर किया कि कैसे दिखा सकते हैं हम, बता सकते हैं रिएक्शन की फॉर्म में कि भाई calcium oxide कैसे बनेगा। क्लियर? तो आज की वीडियो में हमारा टारगेट था आपको ये समझाना कि कैसे हम calcium oxide की फॉर्मेशन बता सकते हैं, क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ दोनों के ही लिए। बल्कि क्लास टेंथ में तो कार्बन का चैप्टर है, carbon and its a compound, और बाकी आपका जो क्लास नाइन्थ है उसमें चैप्टर नंबर थर्ड जो है केमिस्ट्री का, एटम्स एंड मॉलिक्यूल, या फिर फोर्थ चैप्टर में भी थोड़ा जुड़ जाता है। केमिस्ट्री में इंटरकनेक्ट रहता है सारा पैटर्न। कैसे आप बता सकते हैं वैलेंसी पैटर्न को, कैसे फॉर्मेशन होती है calcium oxide वगैरह की। तो I think आपको यह बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा, और प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो का कौन सा पार्ट आपको बेस्ट लगा, ठीक है। और वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर कीजिए। एक बेसिक टॉपिक है क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ के लिए मेनली। बाकी Science World चैनल से जुड़े रहिए, इसी तरह सपोर्ट करते रहिए। वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।